अक्षे कुमर को बॉलिवुड इंडस्ट्री का खिलारी कहा जाता है। एक्टर जल्ठी फिल्म सेल्फी में नजर आने वाले है। इस मुवी से एक के बाद एक बहतरिन गाने रिलीज हो रहे है। अक्षे ने भी फिल्म के प्रोमोशन में जी जान लगा दी है। इसी को लेकर एक्टर बीटे दीन एक प्रोमोशनल इमेंट में हिस्सा लेने पहुचे थे। इस दोरान उनसे मिलने आये एक फैन को अक्षे के बोडिगार ने ठकका दे दिया और वो जमीन पर गिर गे। फिर जो अक्षे ने किया वो देखते ही बन रहा था। अक्षे कुमर का एक वाइरल वीडियो ट्वीटर पर चाया हुआ है। इस क्लिप में खिलारी कुमर बाउंडरी के पीछे खड़े अपने फैन से हाथ मिलाते नजर आ रहे है। हाला कि इसी पीच उनका एक फैन बाउंडरी के इस और आ जाना चाता था। ये देख अक्षे का बोडिगार्ट सक्स को जोर का ठक्का मार देता है और वो सिधा जमीन पर जागिरता है। और सक्स को उठा कर सिठा गले लगा लेते हैं। अक्षय कुमर का इस जेचर से फैंस का दिल जीत लिया है। अक्षय कुमर के वाइरल वीडियो पर प्रतिक्रिया देते हुए एक यूजर ने लिखा है गार्ड पूरी इमानदारी के साथ अपनी ड्यूटी कर रहा था। गार्ड को सलाम। ये अब श्विस्वन्या है कि कैसे अक्षय सर ने फैन को गले लगा कर अच्छा महसूस कराया। ऐसे ही बाकी फैन्स भी एक्टर की दरिया दिली के मूरीद हो गए है। अक्षय कुमार और इमरान हाश्मी स्टारर फिल्म सेल्फी की रिलीज की बात करे तो ये 24 फरवरी 2020 को सिनमा घरों में रिलीज हो रही है। इस मूवी के साथ पहली बर दोनों स्टार्स को एक साथ स्क्रीन साजा करते हुए देखा जाएगा। सेल्फी मलियलम फिल्म ड्राइविंग लाइसेंस का हिंडी रिमेक है। इसे राज महता ने डाइरेक्ट किया है। आशा करते हैं ये फिल्म बॉक्स आफिस पर खूब ठूम मचाएगा। ऐसे ही ताजा तरिन खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक ने वीडियो के साथ। थैन्वार।